प्राचीन काल में देवी देवता एकांत में शुशान में रहते थे। उनकी मौझूद्गी इन पाहणों को भी स्वर्ग बनाती थी। जब पहली बार धर्ती और आकाश बने तब जीवन शक्ती दो हिस्सों में बढ़ गए। अच्छी शक्तियों को आस्मान मिला और वो अमर हो गए। वहीं बुरी शक्तियां असुर बनकर पाताल में समा गए। देवी देवता इनसानों के खुशहाली चाहते। वही असुर इनसानों को परिशान करके दुनिया को अशान्त करते। मास्टर, क्या मैं मारा जाओगा। केलविन, मेरी शिक्षा भूलो मत ध्यान में रखो। तुम्हारी सुरक्षा मेरी जिम्मेदारी है। फंदियन पांच सो साल हो गए अब वक्त है कि ये सब खत्म हो जाए इन पांच सो सालों में तुमने अपनी बुराई नहीं छोड़ी तीनों लोक में हाहाकार मचाया आज हम तुम्हारा इंसाफ करेंगे और दुन्या में हमेशा के लिए शांती कायम करेंगे मैं बुरा हूँ तुम सारे के सारे अमर हो अमर और हम असूर एक बार जो कोई बुराई के रास्ते मुड़ गया उसके साथ कुछ अच्छा नहीं होता मार दो सब को मार दो अमर होने की गलत फैमी दूर कर दो आकरमान याद रहे कोई भी भी ना बचे चोड़ दाई याद रहे कोई भी ना बचे लिए याद रहे कोई वाद रहे कोई अच्छा अच्छा याद रहे कोई अच्छा याद व्याद याद रहे कोई झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो फंटियन मेर, खुल जाओ फंटियन फंटियन अपनी शक्तियों को खत्म करके, पेरा नॉस कर रही हो तुम भी मेरे साथ नॉस हो जाओगी जाओगी झाओगी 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 मास्टर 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 हमें छोड़कर मच चाहिए नादान इस तरह रोते नहीं अपरों की सुरक्षा के लिए उन्हें बचाने के लिए प्राणों का त्यागना जरूरी है केल्विन मास्टर बचंदो इंसान बले ही कितना ही छोटा क्यों ना हो उसकी सुरक्षा तुम अपने प्राण देकर भेग करोगे जी मास्टर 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 पवित्र फैंटियन ने असुरों की ताकत को कैद किया अपने फैंटियन मिरर में फैंटियन के इस मिरर को कुन्लून में रखा गया जिंग होंग ने फैंटियन मिरर को महफूज रखने के लिए एक वीहरशना बनमाई जिसकी हिफाज़त कुन्लून की पीड़ी दर पीड़ी को सौपी गई ताकि दुनिया में इनसानियत काइम रह सके कुन्लून की जिसकी हिए सके दो पहाडों के बीच कबरिस्तान के नजदीक, चारो तरफ पानी और हर तरफ बहती हवा, यही वो अप्शकुन जगा है, जहां पर कैट स्पिरिट भटकती है, सब लोग हर वक्चोकनने और सावधान रहना, हाँ, कैट स्पिरिट बहुत ही ज्यादा चालाक है, उससे कम बिल जपकते कुछ भी हो सकता है, ठीक है, समझ गया, कैलविन, जरा उसे देखो, उस और जो आखे कितनी तेज हैं, और उसके हाथ में जो हातियार है, वो कितने धारदार है, उसकी हरकतों में चपलता, और खत्रा तो साफ साफ जलक रहा है, मुझे लगता है, यही कैट स्पिरि इसकी आखे तो देखो, कैसे मासुमियत से देख रही है, देखा कैसे बोली बनने का नाटा कर रही है, मुझे लगता है, यही कैट स्पिरिट है, मीठे खाने से दाथ खराब होते है, बेवकुफो चलो यहां से तुम क्या सोच रहे हो, एक बात पर गौर किया, इस गाउ में मर्द नहीं है, लगता है कैट स्पिरिट ने, सभी मर्दों को मार कर, उनकी एनरजी सोक लिए, जब भी यहां कोई मर्द आता है, कैट स्पिरिट उसे सूनते हैं वे आ जाती है, तो हम में से एक, उसे भसाने क के लिए यहां पर उकेगा, यह जंडा देख रहे हो, कैट स्पिरिट के यहां आते ही, यह चमकने लगेगा, वाह, क्या प्लान है, लेकिन दोस्तों, बली का बकरा कौन बनेगा, कहां गए, हम तुम्हें बचा लेंगे, आने तो उसे मैं देख लोंगा, तुम्हारा नाम क्या है, मेरा नाम, अरे उट, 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 आगे, जल्दी से देखो, आज़ा, तुम क्या कर रहे हो, क्यों न हम अकेले में कहीं मिले, अकेले में, अकेले में, अकेले में क्या करेंगे, इस बत्तमीज दड़की चलो जाओ यहां से जंडे को हिलाना बंद करो जाओ यहां से कितनी खुपसूरत है करविन तुम को हो तो मैं उसकी मदद करेंगे जाओ करें जाओं वो थग्या होगा उसके जगह मैं चला जाता हम ने ने बेटो बेटो अ केलविन केलविन क्या हुआ है कि अदुम्हारी एनर्जी हम सबकी एनरजी से कम है इसका मतलब उसके लिए हम बक रहे थे चलो उसका पीछा करते मेरवार से हो घायल हुई है आसपास ही होगी सबकी सब बच गए आसओार्डी सब करते हु झाल झाल लो पकड़ो तुम ठगगे होगे आराम करो मैं असे देखता हूँ चोड़ना मत इसे तुम हमसे पंगा लेगी? हाँ? हमसे पंगा लेगी? जानती नहीं हमें यह ले तुमने कुछ जावा ही कर दिया तुमने उसकी रसी बांधी? नहीं तो मुझे लगा तुमने बांधी होगी मैंने तुमसे कहा था ना? मैं भूल गया छूले मैंने महीं बांधी तुमने अबी जाले मैंने असे बांधी बांधी तुमने लेगी होगी यह क्या, इमाई गुरुकुल की शिश्या, यह काम तुम्हे शोबा नहीं देता, इसे हम पर ही छोड़ दो कुलून की लड़के तो कोई काम की नहीं, इसलिए तो सब हमें करना पड़ता है हम कैट स्पिरिट को पकड़ने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, हम तो उसके साथ खेल रहे थे हाँ, क्या सच में, चलो हम भी खेलेंगे नहीं, आज हमें एक ज़रूरी काम है, किसी और दिन खेलेगे रुको, कैट स्पिरिट को यहीं छोड़ो, उसे हमने पकड़ा है वो कैट स्पिरिट कुलून की नहीं है, हमने उसे पकड़ा है, वो हमारी है केलविन, सुन के रहे हो तुम, जो आप दोने देखो, कैट स्पिरिट को चुप चाप छोड़ दो, वरना यहां से सही सलामत नहीं जा पाओगी रुको, मैं देखता हूँ अब देखते जाओ, मैं क्या करता हूँ अरे मर गया अरे, बचाओ मुझे, बचाओ केलविन, लड़कियों को बल से नहीं समझाय जाता, उन्हें समझाने के लिए दिमाग का इस्तिमाल करो केलविन, मेरा दिमाग फेल हो गया तीन तक गिनूंगा, उससे पहले छोड़ दोने रुकी है सिस्टर, मैं देखते हूँ कर दो है, पमें देखते हैं एक दो अबड़ भी आप गोड़ बचूदी जब्सका कि पागे जब्सक्राप चोलो चोलो मुझे है मदद कर आ ते अ आ ज़े ज़ेश्म ज़ेश्म मरव इस बारी बारी बातने यह कम बाद नपस गरेख मसाया मार आ लाख सयगू मैरे कबा बारा में मुझे ज़एश्म इस बार तुम्हें छोड़ दिया तुम्हें पता था ना मेरी कमर में मोच है फिर भी मुझे लाद मारी वो भी मेरे चेलो के सामने क्या इज़त रह गई मेरी शीना को पहले से ही मुझे पर शक है उसे हम दोनों के बारे में पता चल गया तो हम कब तक ऐसे छुप-छुप के मिलते रहेंगे पहले तुम कुनलून के मास्टर बन जाओ कुनलून का मास्टर? मैं मास्टर कैसे बन सकता हूँ मैं तो जरूर एक तिन इमाय की मास्टर बनेंगी शेरी मैंने ये आलोकिक शक्ती से लेगा आमतोर पर ये दिखेगा नहीं लेकिन जब तुम किसी मुश्किल में होगी तो ये नजर आएगा और मैं तुरंट तुम्हारे पास बोच जाओगा तुम्हें बचाने के लिए बचाओगे या बचाना पड़ेगा इस साल भी युद्धिकला की प्रतियोगिता में प्रदर्शन नहीं करोगे क्या करूँगा तो मैं ही जितूँगा लेकिन बस तुम मेरे सामने मता जाना चूड़ो भी मुझे सब मालूम है अच्छा केलविन ये शूशान का नजारा कितना खूबसूरत है ना ऐसा लगता है ये पानी एक आइना है खूबसूरत तो है लेकिन तुम से ज्यादा नहीं तुम्हारी इनी बातों ने तो मेरा दिल जीता है अच्छा साओ झाल उल्मड़ के लगता, आझने तुम्हारी नहीं इंद का ये जद मेंसे ऑन ज्याता है अच्छा के ये शtoo हूग संद जसे जड़ेद़發wen वें वाल कि दोे रधर 갈ी ये अजे breed वेंसे तो प्ऽेश टन स अचवतैकता इक शेरी, मुझे पता था तुम मुझे निराश नहीं करोगी सच तो ये है कि आपकी मदद से ये काम काफी आसान हो गया अच्छा है, जो तुम्हें ऐसा सोचती हो तुम्हें चुनकर मैंने कोई गलती नहीं की कुछ ही दिनों में कुनलुन और इमाई के बीच प्रतियोगिता होगी शीना, शेरी, तुम दोनों से मुझे काफी उमीदे हैं तुम हमारे इमाई कुल का सर जुकने नहीं दोगी बिल्कुल देखो शीना, तुम मेरी पुरानी शिश्या हो खुस्से और गुरूर पर काबू रखो हर वक गुस्सा सिर्फानी करता है येस, मास्टर जा सकती हो जिंग होंग अब से तुम मुझे मास्टर बुलाओगे इतने साल हो गए, कुछ सीखा नहीं तुमने जिंग होंग, ठीक है अगली बार से भई ही बुलाओगा तुम कैट स्पिरिट को पकड़ने गए थे क्या इस बार तुमारे हाथ कुछ लगा? हमारी कोई गलती नहीं थी हमने दो से पकड़ी लिया था लेकिन इमाई के लोग उसे जबरदस्ती ले गए तुम उनकी तरह चतुर और चालाक नहीं हो और खामखा मुझसे बहस कर रहे हो जिंग होंग? बहुत हो गया कुनलोन इमाई की प्रतियों किता होगी और तुम यहां के सीनियर हो मैं नहीं जानता के तुम यह कर पाओगे या नहीं पर तुम कुनलोन की प्रतिष्ठा नहीं डुबाओगे नहीं डुबाओंगा चलता हूँ जिंगों, वक्त पे खाना खा लेना रुको क्या बात है कुछ है ये तुमको इतने सालों के बाद भी तुम किसी काम के नहीं अब मास्टर की कबर के पास जाकर आपना दुखडा रोते बैठोगे कम से कम मरने के बाद तो उन्हें चैन से सोने दो ठीक है, माँ भी नहीं जाओंगा अरे क्यों नहीं जाओंगा मास्टर वक्त निकाल के आपके पास आई जाता हूँ तो पहले कौन? आप या मैं? मास्टर मुझे शेरी शेरी बहुत अच्छी लगती है लेकिन हमारा मिलना मुश्किल है यह काईदे किसने बना है? ऐसी थोड़ी होता है इंसानियत नाम की भी तो कोई चीज होती है हाप भी को ले लीजिए आपको भी तो एबेस से प्यार था ना? पर आप दुनों की शादी क्यों नहीं हुई? यह जाम आपके टाइप का नहीं है ना? अब मैं आपकी तरह मदिरा नहीं बना सकता हूं, मास्टर मुझे तो डर है कि आपके जाने के बाद अच्छी मदिरा पीने को नसीब ही नहीं होगी मास्टर मास्टर, मुझे चाल गाईए जीएगा हूंगा पता चलेगा तो फिर डाटने लगेगा पर मैं आपसे मिलने दोबारा हूंगा केल्विन, हम कब तक सिर्फ यही करते रहेंगे? आपको मास्टर ने कुछ और नहीं सिखाया क्या? अभी दिखाता इसके अलावा और कुछ नहीं है क्या? है ना? अरे यह करके बोर हो गए है बस यही करना है केल्विन, रोज रोज यही सिखाते हो डेव कुफ समझाये क्या? अब ना मूबन करो और अच्छे चलो की तरह जो कह रहा हूं उस पर धान दो एक अच्छा योधा बनने के लिए एक ताकतवर मीव होना जरूरी है और उस कला के बारे में तुम में से कोई नहीं जानता है और वो क्या है? और वो क्या है जाद रहे हमें परिष्टो ने भीजा है दादा जी उठीए देखिये क्या है और रहे हमें जादा जानता जादा आदा जादादा जाता है झाल झाल थोड़ा आराम कर ले दे शरी शरी देखा मैंने कहा था ना मैं तुम्हें हरादू मी नहीं तुम्हें वहां चितिंगी थी बस भी करो तुम यहां किया कर रहे हो अगर इनोंने देख लिया तो छोड़ेंगे नहीं तुम आपकर हो क्या अगर शीना या मास्टर को पता चल गया थो मैं कभी मास्टर नहीं बन पाऊंगी अब जाओ यहां से तुम्हारे लिए मैं कुछ नहीं हूँ क्या शृ। चले जाओ यहां से, भागल मत परो। नहीं तुम समझ क्यों नहीं रहे हो? नहीं ज़ाओंगा इससे पहले कोई तुमें देख ले, चले जाओ यहां से आया हूं तो कुछ लेके यह जाऊंगा तुम यहां से जाने का क्या रोगे? पहले किस करो? तुम किस से बात कर रही थी किसी से नहीं, अपने आप से अब चलो यहां से किसी से बात कर रहीं, अब चलो यहां से जब से आप कुल्लून के मास्टर बने हैं, तब से कुल्लून की गरिमा आसमान की बुलंदिश हो रही है आप शर्मिंदा कर रही है, जब हमारे मास्टर जिन्दा थे, तब हमारी करिमा और भी उचाई पर थी दोनों संप्रदाय के बीच प्रतियोगिता होगी, याद रहे, इस प्रतियोगिता में किसी की भी जान मान का नुफसान न हो अफसोस आपके मास्टर बहुत जल्दी चले गए न, आपको अकेले ही इन शिश्यों को सिखाना पड़ गया, मैं समझ सकती हूँ, उनके कमजोर होने का कारण मास्टर ने तीनों लोकों के लिए अपना बलिदान दिया है, और हमारे लिए यही बात एहम है, और वैसे भी, अब हमारा लक्ष एक ही है, फैंटियन मिरर की रक्षा करना, ताकि तीनों लोकों में शान्ती कायम रहे मास्टर दुनिया भर की रक्षा करने निकले हैं, सुनके बहुत अच्छा लगा वो ही हमारे आदर्श है कुनलुन की चीत हुई हम चीत के कुनलुन, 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 कुनल ठीक है, लेकिन एक बात याद रखना कि हमें जीतना है, लेकिन हार गई तो तुम्हें पता है क्या होगा? हाडने के लिए तयार हो जाओ, हाजीत का फैसला बाद में होगा, हाँ, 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 कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल तुम इतनी सीरियस क्यो हो? होना है पड़ेगा ना? होना हुआ झाल मैं जीद गया कितना रोमेंटिक है देखा तुम्हें कौन लुन की दोबारा जीद हुई वैसे मुकाबला अच्छा रहा शेरी तुमने आज मुझे बहुत निराज किया है माफ कीजिए इस हार के लिए आप मुझे जो भी सजा देना चाहिए दे सकती है मास्टर आज शेरी की हार सिर्फ उसकी लापरवाई की वज़े से हुई है हाँ मास्टर आज इसका बिलकुल भी धियान नहीं था शेरी मन को काबू में रखना सीखो मुझे तुमसे बहुत सारी उम्मीदे है जी मैं समझ गए मास्टर आज केल्विन की किस्मत अच्छी थी इसलिए वो शेरी के हाथों से बच किया लेकिन आप कहे तो मैं उसे सबग सिखा सकती हूँ जरूरत नहीं मास्टर केल्विन को हराने के लिए मुझे बस एक मौका चाहिए नहीं मास्टर मुझे एक और मौका दे कर देखिए तो इस बार शीना अगवाई करेगी पीज ब्लॉसम स्पिरिट को पकड़ने में पीज ब्लॉसम स्पिरिट? ये स्पिरिट काफी ताकतवर है तुम लोग उसका चारा हो जैसे ही तुम उसे ढून लो थंडर फायर का संकेत भेजो और बाकी काम तुम मुझ पर छोड़ दो जी इस बार हम आपको बिल्कुल निराशनी करेंगे ठीक है मैं ठक गई हूँ थोड़ा आराम करना चाती हूँ ठीक है अरे जली लाओ कितनी देर लगा थी तुमने तो हम क्या बोल रहे थे इस प्रतियों किता में केल्विन बड़ी ही आसानी से जीत गया तो इसी खुशी में अगला जाम इसकी जीत प्रतिया तुमने ये कैसे किया इसमें कोई बड़ी बात नहीं है याद है पिछली बार कैट स्पिरेट को जाने दिया था पर इस बार मैंने सूचा मैं साबित कर दूना कि मैं बेहतर हूँ तुमने तो नंधूल चटा तुमने तो कमाल कर दिखा है मानते हो ना सर्कल बनानी की कला भी बहुत ज़रूरी है अब तो बोर महीं होगे न केलविन तुमने उस पीच ब्लॉसम स्पिरेट की बार में कुछ सोचा है मास्टर ने उसे पकड़ने के लिए है सुना है वो बहुत ताकतवर है मुझे लगता है उसे पकड़ना इतना असान नहीं है एक रास की बाद गता हूँ देखो किसी को बताना मताँ हाँ नहीं बतानी है पहले जाम तो बनाँ मुझे भी मुझे भी डालोगी चीर्स चलो अब बताना शुरू करता हूँ कहते हैं पीच ब्लॉसम स्पिरेट एक बहुती खुबसूरत लड़की है चुप पीच ब्लॉसम स्पिरेट तब ही बनती है जब किसी आत्मा की इच्छा अधूरी रह जाती है वो एक टायन है जो रसीलिक फल के पेड़ पर रहती है और उस पेड़ से उसे एनरजी मिलती है वो अपने साथी का इंतजार कर रही है कहता है कि उसकी आखे हेरनी जैसी है तूद की तरह सफेद तुचा बड़ी बड़ी आखे लाल होट और सफेद दान्त उसकी खुबसूरती का कोई जवाब नहीं हरे आगे तो सुनो वो अपने खुबसूरती कायम रखने के लिए खून पेते है जवान लड़कियों का खून जवान लड़कियों का खून जवान लड़कियों का खून जवान लड़कियों का खून का खून जवान लड़कियों का खून हमादार हो ändern कि अके ऩठार में कि अजीर अजय है में तुष, जगी है नहीं रोग सकती सिस्टा, मास्टा को संकेत भेजिए जल्दी करो अगर हर काम उनी को करना है तो हम किस काम के जल्दी करना है यह सारी बाते तुम्हें पता होनी चाहिए पता दोना चाहिए इसलिए हम भी उसको पकड़ने जाएंगे, ठीक है? टूञे टीक युदिननना जाएंगे वा जाएंगे यह विए पर बेगार बात्रे पत्रेज़ इसलिए यह वाएंगे यह वाँ वाँ यह एंगे वाँ वाँ वाश शरी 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 वहाद उचल उचल भी वहाद उचल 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 इट ओख को आख कान थी वो उवेक सबना था उवेक सबना था उवेक सबना था दरो में शेरी मैं आराँ आराँ शेरी तुम ठीक तो ना मैं ठीक हूँ सुनो फॉरन मेरे साथ कुनलुन चलो तुम्हारे मास्टर से मिलते हैं केलविन ये जो भी कह रही है क्या वो सच है क्या तुम इमाय की शिश्या शेरी से प्रेम करते हो नहीं है जूट है हम वहां सिर्फ उसकी मदद के लिए गए थे शेरी क्या ये लड़का सच कह रहा है शेन टीक है मस्टर मैं मानता हूँ कि मैं शेरी को बचाने के लिए वहां गया था लेकिन ये एक तरफा प्यार है इन बातों से शेरी का वो ही लेना देना नहीं है है बेस फ्लीज इसे जाने दीजे और सजा इसे नहीं मुझे दीजे इसमें इसकी कोई गलती नहीं है सारा कुसूर मेरा है क्यों शेरी क्या ये सच कह रहा है सच ही है कि मैं ही केल्विन से प्यार करती हूँ सजा मुझे मिलनी चाहिए केल्विन तुम कुनलुन के सीनय सिश्य हो और तुमने ही नियमों का उलंगन किया है तुमने ऐसा करके हमारे पूरवजों का अपमान किया है और इसके लिए तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी तुम्हें वचन लेना होगा कि आज से तुम ब्रह्मचरे का पालन करोगे शीना शीना मैं कॉनलून का शीश्री अपने पूरवजों के सामने वचर लेता हूँ कि मैं जिन्दगी भर प्रह्मचरे का पालन करूँगा किसी स्त्री के साथ कोई सम्मन नहीं रखूँगा और अगर मैंने असा की तो मुझे हर ससा मन्सूर होगे मैं कॉनलून का शीश्य अपने पूरवजों के सामने वचर लेता हूँ कि मैं जिन्दगी भर प्रह्मचरे पालन करूँगा किसी स्त्री के साथ कोई सम्मन नहीं रखूँगा और अगर ऐसा किया तो जो ससा दोगे मुझे मन्सूर होगी मास्टर आपको मालूम है जिन्गां रोज बोलते है आपके पास नहीं आना ची लेकर मैं नहीं सुनता मैं दो रोज आउंगा है आउंगा आपके बोलते है झाल झाल मास्टर एक बहुत बड़ी मुश्किल हो गई है कल रात तुमने क्या कह तुम्हें पता है मैं तो मास्टर के कबर के पास था ग्रैंड मास्टर का शरफ का है भे ये कैसे हो सकता है ये नमंकिन है तुमने अनुशासन का पाला नहीं किया इसलिए मास्टर ने तुम्हें कबरा की रखवाले करने की सजा दी थी पर तुमने तो और वेवड़ी मुश्किल खड़ी कर दी मुझे नहीं पता मैं बस बहुत हुआ कैल्विन को नजर बंद किया जाए इसका यही दंड है कैल्विन को बंद किया जाए कैल्विन को बंद किया जाए किया तुम्हें पता है कि हमारे मास्टर यहां कब आने वाले है मुझे कुछ नहीं पता मुझे कुछ यहां किया तुम्हें तुम्हें ग्राइड मास्टर बाग जाओ जाओ जल्विन से मास्टर को बलाते है कल्विन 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 उठो कल्विन उठो ग्राइड मास्टर फिर से सिदा होगे क्या मास्टर जिन होंग मुझे फिर से किसे काली शक्ती ने जिवित कर दिया पता लगाओ के वो कौन है मरना कोई नहीं बचेगा क्या वः क्या वः वः कर दो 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 कर मैं किसी और के वश में हूँ मुझसे दोर रहो किल्विन मेरे पास समझाने का वक्त नहीं है यहां से चले जाओ यहां मताओ केल्विन केल्विन जिन होंग यह काम नहीं करेगा मास्टर हम उसे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे जिसने भी आपका ये हल किया है जिन होंग मुझे फैंटियन मिरर में खैद कर दो नहीं ऐसा करने से आपकी आत्मा नश्ट हो जाएगी और आपका दुबारा जन्द नहीं होगा यही तरीका है कुनलून और सब को बचाने का नहीं मास्टर मैं यह नहीं कर सकता जिन्दा कुनलून और सकता दुबारा जन्दा आत्सुबारा जाएगी अश्यून यह जप्ली। यह तरीका दुबारा जन्दा उन्दा गिराएगी यह तरीका होगा आ दुबारा यहीं जिंग हॉंग, हमें समझाने की जरुड़त नहीं, हमें सब पता है शेरी जिंग हॉंग, आपके मास्टर काफी ताकतवर है उन्हें ज्यादा समय के लिए रोक नहीं पाऊंगी, फैंटियन मिरर में कैद करो जिंगॉंग, नहीं, ऐसा किया तो मास्टर नश्ट हो जाएंगे जिंगॉंग, सोचने का समय नहीं, कुनलुन के लिए यही सही है जिंगॉंग, ज्यादा सोचो मान, मुझे जल्दी से कैट करो नहीं जिंगॉंग जिंगॉंग, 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 इतना मत सोचो, इस्तेमाल करो जिंगॉंग, जिंगॉंग, सामट करो वो हमार पास्टर है कर दो, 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 क गेलविन, तुम अब तक जिन हॉंग की आग्यां का पालन नहीं करते मास्टर, माच जाए तुम जब भी मेरे कब्र के सामने आकर कुछ कहते मैं वो सारी बातें सुनता मुझे पता है कि अब दुबारा ऐसा नहीं होगा लेकिन इस बात की उम्मीद करता हूँ कि भविश्य में तुम जिन हॉंग की मदद करोगे ठीक वैसे ही जैसे पहले किया करते थे मास्टर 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 ऐसा क्यों किया काली दुनिया पर हमेशा के लिए राच करूँगी मास्टर आप ऐसा नहीं कर सकती मात तुम छोड़ूगा राई नहीं शेरी धर्ती और पाताल को एक करने के बाद तुम एमे की मास्टर बन जाओगी अगर तुम यहीं पर रुख गई तुम भी कुनलून के साथ खतम हो जाओगी तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता जिंग होंग त्यान से सनो तुम्हे कुछ तरह होगा मेरी बात सना कुनलून का आप तुम्हें समभालना होगा केलविन जिंग होंग मैं नहीं समाल पाऊँगा तुम्हें ये करना होगा और मैं नहीं चाहता कि मास्टर की तरह हमारा इस्तमान हो वचन दो वचन दो मैं वचन देता जिंगो नहीं नहीं जिंगो केलविन तुम्हें अपनी जिम्मेदारी संभाल ली होगी मास्टर को खत्म कर दिया चेंगोंग भी चला गए अब मैं क्या करूँगा हिमत मत हारो तुम्हें कुनलून को बचाना है और ये भी मत भूलो की फैंचन मिरर हासल करना है तुम्हें कुछ नहीं कर सकते तुम्हें नम्मर के कायर हो केलविन मैं तुम्हें बार में गलत सोचती थी तुम्हें अपने मास्टर से वादा किया है कि तुम हर हाल में इंसानियत की रक्षा करोगे तुम कुनलून के लिए पलिदान दोगे अब फैंचन मिरर मैं वापस लाओगी चाहिए काम करने में मेरी जान है क्यों ना चली जाए चली जाए केलविन कभी हार बद मानना कुनलून की जिन्मेदारी तुम पर है और उसी लोगों की भी कुनलून की जाए मुझे रोक कर तो दखाओ हमने देर कर दे वो शैतान आजाद हो गया अब हम क्या करेंगे वो हम सब को मार डालेगा क्या हुआ मौत से डर रहे हो गया बिल्कुल नहीं आपस में मत लड़ो तो कुनलून के साथियो मेरे ओर्डर स्फॉलो करेंगे तो आगे बड़ो हमें मास्टर और ग्रांड मास्टर की मौत का बदला लेना है बदला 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 यह फैसला सिर्फ कुनलून का मास्टर लेगा कैल्वन मुझे अपनी जिम्मधारियों का इसास हो गए अब मैं कुनलून की रक्षा करोगा तुम सब कुनलून की रक्षा करोगे हाँ मेरी आग्या कपालन करते हुए दुश्मनों को हराने में हर वक्त मेरा साथ दोगे येस पाचल तुम भी तयार हो जाओ साथियों तयार है हमें शैतानी दाकत को खत्म करना है, मासूमों को बचाना है जरूर मास्टर क्या तुम्हें इससे मिलना है मास्टर, मास्टर, मास्टर उटिये, मास्टर, मास्टर जानती हो मैने जिन्दगी में इमाई को ताकतवर बनाने और कुनलून को हराने की कोशिश कि लेकिन अपने इसी पागलपन में मुझसे एक बहुत बड़ी भूल हो गई शेरी फैंटियन मिरर वापस हासिल करो और इन असुरों का नाश करो Master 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 आज के बाद इस दुन्या में ना कुन लुन रहेगा और ना इमाई जब इसको फैंटियन मिलर मेरे हवाले कर दो मुझे मजबूर मत करो फैंटियन मिलर मेरे अगर हिम्मत है तो इसे हासल करो आपना आम आपना बखिए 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 झांप ये वउ तो देखो, अपनी आँखो से देखो, अपने शिश्यों को तलबते हुए, मरते चुए अपने शिश्यों को तलबते हुए, मरते हुए सबीचे है जाँ अपने शिश्यों को अपने शिश्यों को तलबते हुए, मरते हुए अपने शिश्यों को तलबते हुए आम तोर पर ये दिखेगा नहीं, लेकिन जब तुम किसी मुश्किल में होगी तो ये नजर आएगा और मैं तुरंट तुम्हारे पास बहुच जाओगा तुम्हें बचाने के लिए बचाओगे या बचाना पड़ेगा अच्छा केलविन ये शुशान का नजारा कितना खुबसूरत है ना ऐसा लगता है ये पानी एक आइना है किली एक टांलब ये शुबसूरत नहा है अच्छा जयरो और बचे टांलब सुबसूरत है और ये इतगे painfulबंगेन को कि ये दो किय kend yourself LIVE कर दो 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 कर तुम दर ठीक हो न, मुझे बहुत फिक्र हो रही थी बहुत जोर का मुक्का मारा, पर इस माने छूता लिया झाल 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 झाल